तो गाइस आज के इस वीडियो में देखेंगे MP पुलिस का जो पेपर हुआ है उसके जितने भी मुझे कोश्चन मिले इस वीडियो में डिसकस करेंगे बिद आंसर के साथ तो वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि जिन दोस्तों ने चैन 15 पॉइंट के अगर बात करते हैं तो यह है निकोवार दीप बताया चाहरा कि एक कोश्चन आया था कि पाई की बैलु क्या होती है पाई का मान क्या होता है एक्चुल में जो पाई की बैलु होती है वो 22 वाटे साथ अगर साथ का डिवाइड 22 में करते हैं तो आपका जो ब एक कोश्चन आया था MP का लखनों जो है किसे कहा जाता है तो MP का लखनों कहा जाता है सिबनी को किसको कहा जाता है सिबनी एक कोश्चन था गुजरात के बर्तमान में CM का नाम बताओ बर्तमान में गुजरात के CM कौन है यह हो जाएंगे भूपेंदर पटेल एक कोशन था मानब सरीर के आमासे में जो भोजन पहुचता है उस भोजन को क्या कहते हैं वो क्या कहलाता है तो वो कहलाता है काइम क्या कहलाता है काइम अगर कोशिका का बहुत ज़्यादा बार अगर विवाजन हो जाता है तो इस विवाजन के कारण कौन सा रोग उत्पन हो जाता है तो इस विवाजन के कारण जो रोग उत्पन होता है वो होता है बताया जा रहा था करक रोग होता है कौन सा करक रोग एक question इस तरह से आया था मद्द प्रदेश में राम लीला मेला जो है वो किस जगए पर लगता है तो मद्द प्रदेश के गौलियद जिले में लगता है राम लीला का मेला लबल लीना किसे सम्बंदित है तो मुक्के बाजिया कह सकते हैं बॉक्सिंग से संबन देता है एक कोश्चन था भॉपाल का संस्थापक कौन है तो भॉपाल का संस्थापक की बात करते हैं तो भो हो जाएगा महॉम्मद खान गोटमार का मेला MP में या मद प्रदेस में किस जगए पर लगता है तो इसका अंसर हो जाएगा छिंद बाड़ा क्या हो जाएगा छिंद बाड़ा एक कोशन था नबगरहा का मेला MP में या मद्द प्रदेश में कहां पर लगता है तो नबगरहा का मेला लगता है खरगाउन में कहां लगता है खरगाउन MP में मद्धु प्रदेश में नर्मदा नदी का जो नाभी कुंड है ये कहां पर है तो ये हो जाएगा नेमा बर अगला कोशन है माहील नदी की टोटल लेंथ या कुल लंबाई कितनी है तो ये हो जाएगी 583 किलोमीटर एक कोशन है होसंग सहा का मकबरा मद्ध प्रदेश में कहां लगता है तो होसंग सहा का मकबरा कहां पर है तो मद्ध प्रदेश के मांडू में है एक कोशन है बिटामिन B की डिस्कबरी किसने की खोच किसने की तो बिटामिन B की खोच की थी मै कुलन ने एक कोशन है भारत का सबसे उचा जल प्रपात कौन सा है उसका नाम बताईए तो यह हो जाएगा कुँची कल कारवन का सबसे सुद्धतम अपर रूप कौन सा होता है हीरा या कह सकते हैं डाइमंड एक कोशन आया था मद्द प्रदेश का सबसे बड़ा बांध कौन सा है तो यह हो जाएगा बारगी बांध अगला कोशन है मालबा से स्वतंत्र मुस्लिम सासक का क्या नाम है तो यह हो जाएगा दिलावर खान गोरी एक कोशन था मद्द प्रदेश में दिल्ली दर्वाजा किस जगए पर है तो मद्द प्रदेश में दिल्ली दर्वाजा हो जाएगा मंडू कोरोना हमारे सरीर के किस अंग को इफेक्ट करता है प्रभावित करता है तो यह हो जाएगा लंग्स, यह कह सकते हैं फेफडे, एक कोस्चिन था पी ओपी, यह कह सकते हैं प्लास्टर ओप पैरिस का रासाइनिक सुत्र क्या होता है, तो यह होता है, C.A.S.O.4.H.E.C.O. भारतिय बंडे क्रिकेट टीम के पहले कप्तान का नाम क्या है, यह हो जाएगा अजीत बाडेकर, एक कोस्चिन था, MP में, मद्द प्रदेश में, सहिंदो का मंदिर किस जगे पर इस्तित है, तो यह हो जाएगा मुरैना, लद्दा के उपर राजपाल का नाम बताईए, क्या यह हो जाएगा, राधा क्रश्न माथर, कोस्च tickets तरह से था, धनुस दुरी मंदिर मद्द प्रदेश में कहाँ पार है, तो धनुस दुरी मंदिर है, मद्द प्रदेश के टीकम गड़ में, एक कोस्चिन था, सेब में कौन सा आमल पाया जाता है, तो सेब में, मैलिक एसट पाया जाता है मैले कमल पाया जाता है एक कोशन था नेपा नगर जो मिल हैं इसकी स्थापना जो है किस वदर्स में वंगी ती नेपा-नगर मिलके स्थापना हुई थी 1948 1948 में और आज का लास्ट है डे किंग सोडा का रसानिक सूतर क्या होता है तो यह होता है अने है एच सीओ थरी तो गाइज आज किस वीडियो में इतने हैं अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें थैंक यू